Elite Study platform पर आप सभी का पुनः स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा टीजीटी नॉन मेडिकल और मेडिकल के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण नोटिस एक जारी किया हुआ है। दूसरी तरफ बात करेंगे Himachal Pradesh public service commission Shimla द्वारा क्या क्या नई नोटिफिकेशंस निकाली गई है। संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। आपको बता दें, आप यदि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो Elite Study प्लेटफॉर्म की बुक है जिसमें आपको नवीनतम सिलेबस प्रणाली पर आधारित 60 चैप्टर्स मिलेंगे। 649 पेजेस की ये किताब है। यह किताब आपकी computer operators, data entry operators, assistant programmer की परीक्षा के लिए भी उपयोगी साबित होगी। इस किताब को परचेज करने के लिए आपको विजिट करनी होगी Elite Study co dot in website. इसके अलावा आप Elite Study प्लेटफॉर्म के करंट अफेयर्स और हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब के साथ में अपने हिमाचल प्रदेश के सामान्य ज्ञान को मजबूत कीजिए ताकि आपका काफ़ी बेहतरीन स्कोर रह सके रिटन परीक्षा में। सबसे पहले आपको बता दें कि जो ये टीजीटी मेडिकल की परीक्षा है, इसका आयोजन हो रहा है तीस ग्यारह दो हज़ार बीस को इवनिंग सेशन में इस परीक्षा का आयोजन होगा। तो यहाँ पर जो ये नोटिस जारी किया गया है HPSSC Hamirpur के द्वारा, इसमें कहा गया है कि जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है as per R and P rules, देखिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। जो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि BSc medical with at least fifty percent marks होने चाहिए, एक साल की बीएड भी यहाँ पे मैंडेटरी है। यदि किसी कैंडिडेट के पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो यदि वो बीएससी मेडिकल है with at least forty five percent marks है और उसके साथ में उसने एक साल का बीएड किया हुआ है in accordance with NCT recognise recognition norms and procedure regular regulations issued from time to time in this regard, तो देखिए उसे भी एलिजिबल माना जाएगा। लेकिन ये इन चीज़ों का आपने यहाँ पर ध्यान रखना होता है कि जो ये आपकी मान्यता है क्या वो एनसीटीई से मान्यता है या नहीं है। Senior secondary with at least fifty percent marks and four year bachelor in elementary education. देखिए यदि आपने बीएससी भी नहीं किया है लेकिन फिर आपके पास सीनियर सेकेंडरी आप मतलब प्लस टू पढ़े हैं फिफ्टी परसेंट के साथ में, लेकिन आपके पास चार साल का क्या होना चाहिए, फिर एलिमेंट्री एजुकेशन में आपका एक डिप्लोमा होता है B E L dot E D, यदि आपने वो किया तब भी आप एलिजिबल है। इस तरह से देखिए आगे और भी कुछ यहाँ पे इंस्ट्रक्शन जारी की है। Senior secondary with at least fifty percent marks and four years B S C medical E D, या यदि ये किया हुआ है तब भी ई डी का मतलब हुआ यहाँ पर जो एजुकेट एजुकेशन ही है, ठीक है, इसकी एजुकेशन है तब भी आप एलिजिबल है। और उसके अलावा देखिए BSc medical with at least fifty percent marks and one year bachelor in education BEd special education में भी बीएड किया हुआ तब भी एलिजिबल है। और देखिए एंड मतलब नीचे वाली इंस्ट्रक्शन भी आपकी ट्रू होगी या आपके पास टेट क्वालिफाई होना जरूरी है।
यदि किसी कैंडिडेट्स का टेट क्वालिफाई नहीं है तो वो एलिजिबल नहीं होगा इस कमीशन के लिए। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन भी आपको फॉलो करनी होगी और विशेष ध्यान रखिएगा, आयु सीमा जो इस कमीशन के लिए निर्धारित की गई है एक एक दो हज़ार बीस तक कैंडिडेट्स की आयु अठारह वर्ष पूरी होनी चाहिए, पैंतालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसी तरह का एक नोटिस जारी किया गया है टीजीटी नॉन मेडिकल की परीक्षा के लिए। इसमें भी आप लोग देख रहे होंगे इस परीक्षा का आयोजन भी तीस ग्यारह दो हज़ार बीस को इवनिंग सेशन में होगा। तो यहाँ पर देखिए बीएससी के लिए जो क्वालिफिकेशन है non medical with at least fifty percent marks and one year bachelor in education. देखिए सारे के सारे आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लेकर थोड़ा सा सेल्फ एक बार इसको स्टडी कर लीजिएगा। और टेट यहाँ पर भी जरूरी किया गया है। और आयु सीमा की यदि बात करें तो अठारह से पैंतालीस वर्ष के बीच में एक एक दो हज़ार बीस तक हो जानी चाहिए, इसके बीच में होनी चाहिए। ठीक है जी, दो निर्धारण भी यहाँ पे कर दिया गया है। अब बात करते हैं, प्रेस नोट जारी किया गया है HPPSC Shimla के द्वारा एचएस मुख्य परीक्षा के लिए। तो इसमें देखिए एक बारह दो हज़ार बीस से परीक्षा शुरू होगी और सात बारह दो हज़ार बीस तक चलेगी। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है तो आपको ध्यान रखना होगा। इंग्लिश की परीक्षा का जो आयोजन होगा नौ बजे से लेकर बारह बजे के बीच में होगा। एक बारह दो हज़ार बीस के बात की जा रही है। हिंदी की परीक्षा दो से पाँच बजे इवनिंग सेशन में होगी। उसके बाद फिर आपको ऐसे लिखना है दस से एक बजे के बीच में। जी एस वन का पेपर होगा दस बजे से लेकर एक बजे के बीच में तीन तारीख को। चार तारीख को जी एस टू का पेपर होगा दस बजे से लेकर एक बजे तक। और पाँच बारह दो हज़ार बीस को जी एस थ्री का पेपर होगा दस बजे से लेकर एक बजे तक। और सात बारह देखिए सिक्स को आपका ऑफ रहेगा। सात बारह दो हज़ार बीस को ऑप्शनल पेपर एक होगा जो कि नौ बजे से लेकर बारह बजे के बीच में होगा। सात बारह दो हज़ार बीस को ही ऑप्शनल पेपर टू दो से पाँच बजे के बीच में होगा। ये सारी इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे जारी कर दी गई है। और इसके अलावा देखिए जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है नहीं तो आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना होगा कि विशेष तौर पे आपको एग्जामिनेशन हॉल में जब आपने जाना है तो आपको क्या क्या जो आपका एडमिट कार्ड है उसके ऊपर भी ये प्रिंट होगी। ठीक है जी, तो उसके ऊपर भी आप इनको देख लीजिएगा या आप इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर भी आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन से मिल जाएगी। इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखिएगा और आप यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इनका थोड़ा सा आपको सेल्फ स्टडी करके ही जाना है ताकि आपको किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में ना आए। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.